दोस्तों, क्या आप भी चूहों से बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं और बिना मारे चूहों को घर से पूरी तरीके से भगाना चाहते हैं? तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। और देखिएगा दोस्तों, घर में एक चूहे भी घुसते हैं ना तो वो घर में रखा हुआ सब चीज़ को काट करके बर्बाद कर देते हैं। और कई बार तो खाने पीने की चीज़ों में वो मुंह डालते हैं और अनजाने में हम उस खाने को खा करके बीमार पड़ जाते हैं। घर में एक चूहे घुसने से वो बच्चे दे करके क्या होता है, बहुत ज़्यादा तादाद में बढ़ जाते हैं, घर बना लेते हैं। और दोस्तों, सबसे ज़्यादा मुश्किल तो तब होती है जब अलमीरा में घुस करके महंगे महंगे कपड़ों को काटते हैं, इंपॉर्टेंट पेपर्स वगैरह को काट देते हैं। तो इसीलिए घर में अगर एक चूहे भी घुसे ना तो उसको ज़रूर भगाएं। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा यूज़फुल सॉल्यूशन लेकर आ चुकी हूँ, जो घर में रखा हुआ चीज़ों से ही आप बना सकेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें लेना है गेहूं के आटा। आप आटे की जगह बेसन या मैदा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच भर के आटा ले रही हूँ। अब हमें क्या करना है, इसमें हमें मिलाना है देसी घी। तो आप देसी घी का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि देसी घी का बहुत ही अच्छा खुशबू रहता है, जिस कारण हम चूहों को इस सॉल्यूशन को खाने के लिए मजबूर कर सके, आकर्षित कर पाएँ। ठीक है, इससे कि आप देखिएगा इसका खुशबू को सूंघ करके ही चूहों जहाँ पर भी रहेगा ना, दौड़ के आएगा और इस सॉल्यूशन को तो ज़रूर वो मुंह में डालेगा, खाएगा, फिर देखिएगा वो भाग जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप देसी घी ज़रूर ऐड कीजिएगा। जो भी आप लेंगे उसके साथ देसी घी को ऐड करके अच्छे से इस तरह से मिक्स कर दीजिए। तो जैसे कि आप देख रहे हैं अच्छे से मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। ठीक है, तो अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं इसमें मिलाऊंगी वो है सिरप। तो यहाँ पर मैं पर्टिकुलर कोई भी सिरप का नाम नहीं बोलूँगी, जो भी सिरप आपके पास है आप ले सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर सिरप एक्सपायरी हो तब तो बहुत ज़्यादा असरदार होगा। अगर एक्सपायरी सिरप हो तो आप उसी का ही इस्तेमाल कीजिएगा। अगर एक्सपायरी सिरप ना हो तो आप इस तरह से नॉर्मल सिरप भी ले सकते हैं और थोड़ा सा यानी कि एक चम्मच के करीबन सिरप इसमें डाल दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर आटा को गूँथने के लिए मैं पानी का इस्तेमाल नहीं करूँगी, जो जो इंग्रेडिएंट मैं मिलाते जाऊँगी उसी के मदद से मैं आटा को गूँथ लूँगी। ठीक है, तो देखिए कुछ इस तरह से। और अब हम इसमें ऐड करेंगे तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, और इसको डालने के बाद ये सॉल्यूशन और भी ज़्यादा पावरफुल बन जाएंगी, क्योंकि दोस्तों जैसे ही चूहे इसको खाएंगे ना तो उसको मिर्ची लगेगी और मिर्ची लगने के कारण वो घर से बाहर की तरफ भागने लगेंगी। तो इसीलिए लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है और इस आटे के साथ अच्छे से मिला करके आटे को गूँथ लेना है। ठीक है, वैसे तो दोस्तों आपको मार्केट में ईजिली चूहे भगाने वाला दवाई, केमिकल या सॉल्यूशन मिल जाएगा, लेकिन उन दवाई का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि हमारे घर में होते हैं छोटे बच्चे। अब देखिए दोस्तों, छोटे बच्चे अगर गलती से उन दवाई को, उन सॉल्यूशन को मुंह में डालते हैं तो इससे कि खतरा हो सकता है, यानी कि बहुत बड़ा इंसिडेंट भी हो सकता है। तो इसीलिए इस तरह का दवाई या मेडिसिन से आप बच के रहें। चूहों को अगर भगाना है घर से तो आप इस तरह का सॉल्यूशन का इस्तेमाल लीजिए, क्योंकि चूहों को भगाने के लिए इस सॉल्यूशन से अच्छा कोई भी सॉल्यूशन नहीं हो सकता है, जो बहुत ही इजीली बन जाएगा और बहुत ही कम चीज़ों की मदद से इस सॉल्यूशन को आप बना सकेंगे बहुत ही कम टाइम में।
तो देखिए दोस्तों, इस तरह से आटे को मैंने गूँथ लिया है। अब हमें इस आटे का छोटी-छोटी लोइयाँ काट करके छोटी-छोटी गोलियाँ जैसे बना लेना है, ठीक है। तो इस तरह से एक बार में दो चम्मच आटे की मदद से बहुत सारी छोटी-छोटी गोलियां बन करके तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं इतना सारा गोलियां हमने बना करके तैयार कर लिया है। अब देखिए दोस्तों, इस सॉल्यूशन में से मैं ना थोड़ा सा सॉल्यूशन बचा के रखा है और इसको मैंने क्यों बचा के रखा है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। पहले मैं आपको दिखाती हूँ जो मैंने गोलियां बना करके तैयार कर लिया है, इसको हमें किस तरह से और कहाँ पे रखना है। अब देखिए दोस्तों, इन गोलियों को हमें ऐसी जगह में रखना है जहां से चूहे आते हैं या फिर छुपे हुए होते हैं। जैसे कि किचन में भी चूहे घूमते रहते हैं, ख़ासतौर में रात के टाइम इन गोलियों को आप डाल के रखें, क्योंकि रात के टाइम जब लाइट ऑफ हो जाते हैं ना, तभी चूहे जहां पर भी छुपे हुए होते हैं वहां पर से निकल के आते हैं, खाने के तलाश में इधर उधर घूमते रहते हैं। तो इस तरह से आप जैसे कि वॉशिंग मशीन के बैक साइड में, दरवाजे के कोने में, या फिर आप डाइनिंग टेबल के नीचे में, कोने-कोने जगह में इस तरह से इसको डाल के रखें और जैसे ही चूहे आएंगे ना तो इसमें मुंह डालेंगे, इसको खाएंगे और खा करके घर से भाग जाएंगे। और दोस्तों, जिस दिन आप इस सॉल्यूशन को डालेंगे ना उस दिन आप खिड़कियों को खोल के रखेंगे, क्योंकि जैसे ही चूहे इसको खाएंगे ना वो तुरंत घर से भागने लगेंगे। तो इसीलिए खिड़कियों को आप ज़रूर खोल के रखिएगा। अब देखिए दोस्तों, इसमें से जो थोड़ा सा सॉल्यूशन मैंने बचा के रखा था इसका यूज़ बताऊंगी, जबकि इसका यूज़ थोड़ा सा अनोखा है और बहुत ज़्यादा यूज़फुल भी है। अब देखिए दोस्तों, होगा बिंदी का कमाल। जैसे कि हम सभी लेडीज़ों को बिंदी लगाना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है, सभी के पास बिंदी तो होगा ही, तो बिंदी का यूज़ कर लेते हैं। बिंदी जब ख़त्म हो जाते हैं ना तो कुछ इस तरह से बिंदी का जो खाली पैकेट है वो बचा रहता है, उसको हम फेंक दिया करते हैं। लेकिन दोस्तों, इस खाली पैकेट का यूज़ यहाँ पर हम लेंगे किस तरह से। देखिए, हमें ना खाली पैकेट में इस तरह से इस सॉल्यूशन को बहुत ही अच्छी तरीके से लगा देना है। अब आप सोच रहे होंगे कि खाली पैकेट में इस सॉल्यूशन को हम क्यों भला लगाएंगे, क्योंकि देखिएगा दोस्तों, बिंदी का जो पैकेट होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा थिक यानी कि हार्ड होता है, जिसलिए इस सॉल्यूशन को ना कुछ इस तरह से बिंदी का पैकेट में आप अच्छी तरीके से लगा लीजिएगा। यहाँ पर आपको कोई सा भी गोली या पेड़ा बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, कुछ इस तरह से लगाने से ही अच्छी तरीके से ये लग जाएगा। इसकी जगह अगर हम कोई सा भी पेपर या कोई सा भी पैकेट का इस्तेमाल करते हैं ना तो इतने अच्छे से तरीके से इसको नहीं रख पाते हैं। और इसको देखिएगा, जहाँ पर भी आप रखेंगे ना, यानी कि जहाँ पर हम रखेंगे तरीके से अच्छी तरीके से इसको रख भी पाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ इसको हमें कहाँ पर रखना है। जैसे कि मैं यहाँ पर आ चुकी हूँ अलमीरा में। और दोस्तों, घर में अगर चूहे होंगे ना तो वो अलमीरा में ज़रूर घुसेंगे। और अलमीरा में रखा हुआ होता है महंगी महंगी साड़ी से लेकर के कपड़े, ब्लेज़र, पार्टी वेयर कपड़े, साथ ही में होता है कुछ इंपॉर्टेंट पेपर्स भी हम रखा करते हैं। अगर पेपर्स या साड़ी को इस तरह से काट देते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो जाता है हमारा। तो इसीलिए घर में एक चूहे भी हो तो उसको आप ज़रूर भगाएं। अब देखिए दोस्तों, सॉल्यूशन वाला बिंदी पैकेट को हम अलमारी में रखेंगे, तो इसीलिए बिंदी पैकेट का ही इस्तेमाल हमने यहाँ पर किए हैं। इसको हम कायदे से रख पाएंगे। देखिए कुछ इस तरह से इसको आप फंसा के रख लीजिए।
इससे क्या होगा, जब भी चूहे आएंगे अलमारी में, जैसे कि इसमें देसी घी मिलाया हुआ है, बहुत ज़्यादा अच्छा खुशबू आ रहा है देसी घी का, तो उस खुशबू से चूहे आकर्षित होंगे और आकर्षित होकर के जैसे ही चूहे इस सॉल्यूशन को खाएंगे यानी कि मुंह में डालेंगे तो उसे मिर्ची लगेगी और फिर घर से भाग जाएंगे। है ना कितना यूज़फुल आइडिया। तो दोस्तों कुछ इस तरह से अलमीरा में जब आप सॉल्यूशन को रखें ना, इस तरह से बिंदी के पैकेट की मदद से ही रखें, इससे कि आपका कपड़े भी ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि डायरेक्ट अगर हम इस सॉल्यूशन को अलमीरा में रख देना तो कपड़े भी ख़राब हो सकता है। ठीक है, उम्मीद करती हूँ कि ये वाला आइडिया भी आपका बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आज का वीडियो भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहा होगा। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, एक लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends, thanks for watching and take care.